प्रश्न सात का पहला, A.P पाँच नौ तेरह सत्रह का कौन पद इक्यासी है? तो यहाँ पे समानांतर श्रेणी जो दिया हुआ है वो है पाँच नौ तेरह सत्रह, और कह रहा है A.P पाँच नौ तेरह सत्रह का कौन सा पद इक्यासी है। ठीक है, तो इक्यासी कौन सा पद है ये पूछ रहा है। तो यहाँ पे ए बराबर दिया हुआ है पाँच। देखिए पहला पद को ए से लिखते हैं, तो पहला पद पाँच है। डी बराबर, डी कहते हैं सार्वंतर को, तो सार्वंतर कैसे ज्ञात होता है? दूसरा पद में से पहला पद घटा देते हैं, तो नौ में से पाँच घटा देंगे, दूसरा पद में से पहला पद, तो आ जाएगा चार। यानी सार्वंतर सभी पदों का अंतर है चार, और टी एन बराबर है इक्यासी। ठीक है, तो पहला पद पाँच है, सार्वंतर चार हो गया, और टी एन बराबर इक्यासी लिखेंगे क्योंकि एक पूछ रहा है कि इक्यासी कौन सा पद है, तो टी एन बराबर इक्यासी लिख लेंगे। यानी टी एन को अंतिम पद भी कहते हैं, तो इक्यासी यहाँ पे अंतिम पद का अंतिम पद मान लेते हैं। ठीक है, क्योंकि इक्यासी पूछ रहा है कौन सा पद है, तो इक्यासी को अंतिम पद हम मान सकते हैं, तो टी एन बराबर इक्यासी हो गया। अब सूत्र होता है टी एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी, ये सूत्र होता है टी एन बराबर ए प्लस एन माइनस एक गुना डी। तो टी एन, टी एन कितना है? इक्यासी। टी एन के जगह पे इक्यासी लिख लेंगे, तो इस सूत्र पे सबको अब बैठाएंगे, तो टी एन बराबर A plus N minus one into D, ये सूत्र होता है। अब देखिए टी एन कितना है? इक्यासी, ए कितना है? पाँच है, एन हमको ज्ञात करना है कि इक्यासी कौन सा पद है, एन ज्ञात करना है हमको, डी, डी कितना है? चार है, तो सबको इस तरह लिख लेंगे, तो हो जाएगा इक्यासी बराबर पाँच प्लस चार गुना एन, चार एन हो जाएगा, चार गुना माइनस एक, माइनस चार हो जाएगा, ठीक है। तो चार गुना एन, चार एन, चार गुना माइनस एक, माइनस चार, तो अब हो गया चार एन बराबर इक्यासी माइनस पाँच प्लस चार। अब क्या करेंगे, चार एन को जहाँ पे है वहीं पे रहने देंगे, यानी बराबर के दाएँ तरफ चार एन है तो वहीं पे रहने देंगे, बस पाँच को इधर भेज देंगे, बराबर के दायां से बायां तरफ भेज देंगे पाँच को, तो माइनस पाँच हो जाएगा, और माइनस चार को इधर भेज देंगे तो प्लस चार हो जाएगा, ठीक है। तो चार एन बराबर कितना आ गया, इक्यासी माइनस पाँच हो गया छिहत्तर, छिहत्तर चार अस्सी, तो इक्यासी माइनस पाँच छिहत्तर, छिहत्तर में चार जोड़ देंगे अस्सी, तो एन बराबर कितना आ गया आता है, एन बराबर अस्सी बटा चार, तो आ गया एन बराबर बीस, अस्सी को चार से भागा देंगे तो बीस आएगा, तो इक्यासी जो है बीसवां पद है इस समानांतर श्रेणी का, तो इसका उत्तर आ गया बीस। दूसरा A.P. चौदह नौ चार माइनस एक माइनस छः का कौन पद माइनस इकतालीस है, तो यहाँ पे है चौदह नौ चार माइनस एक माइनस छः, उसके बाद कह रहा है कौन सा पद माइनस इकतालीस है, तो माइनस इकतालीस को हम यहाँ पे अंतिम पद मान लेते हैं या अंतिम पद इसको हम लिख लेते हैं, ठीक है। तो कौन सा पद माइनस इकतालीस है, तो माइनस इकतालीस को अंतिम पद यहाँ पे मान लिए, क्योंकि माइनस इकतालीस हमको निकालना है कि कौन सा पद है। तो यहाँ पे कौन क्या क्या हमको पता चल गया, पहला पद है चौदह यानी ए बराबर चौदह, पहला पद को ए से लिखते हैं तो ए बराबर चौदह हो गया। सार्वंतर, तो सार्वंतर कितना है, तो सार्वंतर निकालने के लिए दूसरा पद में से पहला पद को घटा देंगे, तो नौ में से चौदह घटाएंगे तो आ जाएगा माइनस पाँच, तो सार्वंतर हो गया माइनस पाँच। और टी एन, तो अंतिम पद कितना है माइनस इकतालीस, तो अंतिम पद को टी एन से लिखते हैं, जो पद ज्ञात करना है कि कौन सा पद है उसको टी एन से लिखते हैं, तो टी एन बराबर माइनस इकतालीस हो गया। तो तीन चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। अब सूत्र क्या होता है, सूत्र होता है टी एन बराबर A plus N minus one into D, ये होता है सूत्र, ठीक है। टी एन बराबर A plus N minus one into D, तो टी एन के जगह पे माइनस इकतालीस लिख लेंगे, टी एन के जगह पे माइनस इकतालीस, ए कितना है चौदह है, एन ज्ञात करना है कौन सा पद है माइनस इकतालीस, उसको एन से, यानी कौन सा पद है माइनस इकतालीस, तो यानी एन ज्ञात करना है, इंटू डी, डी कितना है माइनस पाँच, तो एन अगर ज्ञात हो जाएगा तो निकल जाएगा कि माइनस इकतालीस कौन सा पद है इस समानांतर श्रेणी का। तो अब इसको हल कर लेंगे तो एन ज्ञात हो जाएगा, तो माइनस इकतालीस बराबर चौदह माइनस पाँच को एन से गुना करेंगे तो माइनस पाँच एन हो जाएगा, और प्लस माइनस माइनस होता है, ठीक है, तो माइनस पाँच एन लिख लेंगे, माइनस पाँच गुना एन माइनस पाँच एन, तो प्लस माइनस क्या होगा माइनस, अब पाँच भी माइनस में है एक भी माइनस में है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, पाँच गुना एक पाँच, ठीक है, तो माइनस पाँच को एन से गुना करिए तो माइनस पाँच एन हो गया, माइनस पाँच को माइनस एक से गुना करके पाँच हो जाएगा, तो हो जाएगा माइनस इकतालीस बराबर चौदह पाँच उन्नीस, चौदह पाँच कितना हो गया उन्नीस, यानी उन्नीस माइनस पाँच एन, तो हो जाएगा पाँच एन बराबर उन्नीस प्लस इकतालीस। देखिए पाँच एन माइनस में है बराबर के दाएं तरफ, तो इसको बाएं तरफ किए हैं तो प्लस में हो जाएगा, ठीक है, और माइनस इकतालीस को बराबर के दाएं तरफ भेज देंगे तो प्लस में हो जाएगा क्योंकि माइनस में है। तो एन बराबर कितना आ गया, अतः एन बराबर उन्नीस और इकतालीस को जोड़ देंगे, नौ एक दस, हाथ में रहा एक, चार एक पाँच एक छः, साठ आ गया। और पाँच एन के साथ गुना में है, देखिए बराबर के बायां तरफ पाँच एन के साथ गुना में है, तो पाँच को या ये एन को, एन तो यहीं पर रहेगा, पाँच को जब बराबर के दाएं तरफ भेजेंगे तो भागा में हो जाएगा क्योंकि गुना में है इधर, तो एन बराबर आ गया साठ बटा पाँच। अब साठ को पाँच से काटेंगे तो बारह पच्चीस साठ होता है, यानी एन बराबर आ गया बारह। तो इसका मतलब हुआ कि माइनस इकतालीस जो है इस समानांतर श्रेणी का बारहवां पद है। एन बराबर कितना आ गया बारह। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।